दो वायतामिन सी अभ़र हम वायतामिन देखो डेखे तो इसको स्कॉर्वेग एसेड भी बोलते हैं दैंकि जह सकॉर्वेगे स्टी आवायतामिन रही होता है। इसकी अगर आग्र चैरेक्टरस देखें तो वायतामिन दियू एक हैाने हमारी बॉड़ी में बहुत ज्यादा यहादा है फिर गदयाग्रिश्ट न ऑफ केलोजन की की आगे स्टरेंध देन ती है connective tissues को यानि के हमारे जो connective tissues होते हैं बोडी के उनको strength मिलती है केलोजिन से और केलोजिन जो है इसकी बनने के लिए ज़रूरी होता है vitamin C इस तरह जो vitamin C है इसका बहुत ज़दा रोज होता है हमारी immunity में यानि के white blood cells की formation को enhance करता है vitamin C जो है ये enhance करता है white blood cells को यानि के white blood cells के जो proper functioning है उसको ये enhance करता है जिससे हमारी जो immunity है immune system है जिससे defense system भी बोलते हैं वो strong हो जाता है इसी तरह अगर हम बात करें तो vitamin C जो है अगर हम इसकी बात करें तो vitamin C के जो जो जोनिके source ही जो बहुत जादा होती है like leafy green vegetables इसके जिरे इनको असल किया जा सकता है इसी तरह citrus fruits वगरा like अगर हम बात करें तो हमारे पास ये हासिल होता है like ये orange वगरा से इसी तरह हमारे पास lemon है ये different sources है vitamin C के इसी तरह अगर हम देखें तो हमारे पास इससे जो होने वाली disease है इसकी deficiency है जो disease होती है उसे बोलते है सकर्वे सकर्वे में क्या होता है कि सकर्वे में एक acid disease है जो कि इसकी कमी की वज़ा से होती है इसमें होता है कि muscles और joints जहें में शदीद pain होती है muscles और हमारे joints joints उस जगह पे बनते है जहां पे दो bones आकर meet करती है मिलती है तो उस जगह पे joint बनता है और हमारे muscles और joints वगरा हमें बहुत शदीद दर्द चूर हो जाती है इस तरह जो bleeding gums है slow wound healing जो जखम होता है जहां पे चोड बगरा लग जाती है वहां पे जखम है वो उसकी healing नहीं प्रॉपरली हो पाती इसी तरह dry skin और हमारी जो skin है वो बहुत खुश को जाती है तो यहीं वज़ाए कि हर vitamin जो हमारी body में एक important role play करता है without its deficiency हमारी body जो है वो proper work नहीं करती क्योंकि हर vitamin है इसका एक अपना function होता है इसका एक अपना role होता है तो यहीं वज़ाए कि हर vitamin इनको चाहे वो जो भी है उसको maintain रखना पड़ता है हमारी body में तो यहीं है सारे इसके यह sources और इसके यह जो defects हैं वो सारे बियान गर दी है ओके थैंक्स